जय हिंद फ्रेंड्स। Current Affairs की सीरीज में आज जिस टॉपिक को लेकर हम उपस्थित हुए हैं वो पिछले महीने बहुत ही गंभीर पर्यावरणीय मुद्दा था और पर्यावरणीय मुद्दे से ज़्यादा जो है ख़तरनाक था मानवीय आपदा के रूप में। तो आज जिस टॉपिक की बात हम लोग करने वाले हैं वो है भारत के शहरों में बढ़ता जल संकट। ठीक, तो हेडिंग डाल लीजिए, भारतीय शहरों में बढ़ता जल संकट। देखिए, अगर Current Affairs से आप कंटिन्यू जो है जुड़े हुए हैं या पेपर या न्यूज आप सुनते हैं या पेपर पढ़ते हैं, तो तीन डाटा मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ, ये आप अपने आंसर राइटिंग में जिक्र कर सकते हैं। मार्च 2024 ये लेटेस्ट है और ये बता रहा है बंगलुरु का जल संकट। 2019 में चेन्नई में जल संकट था और 2018 में शिमला हिमाचल प्रदेश में। कितनी भयावह स्थिति है इस बात का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। इन दोनों को तो हो सकता है भूल गए हों क्योंकि ये एक टूरिस्ट प्लेस है तो इसको ज़रूर सुने होंगे। और यहाँ पर क्या था, ये तो अभी हाल फिलहाल का था कि गाड़ियों का जो है धुला धुलाई के लिए बैन लगा दिया गया, फाइन लगा दिया गया जो कोई गाड़ी धुलेगा। ठीक, मतलब बहुत ही भयावह स्थिति थी। कुछ चीज़ें ध्यान में रखते हैं। ये तो हो गया हमारा करंट का टॉपिक कि हाल फिलहाल ये था, इसके पीछे के कारण हम बताएंगे डिस्कस करेंगे और साथ में ये देखेंगे कि आगे उसका सोल्यूशन क्या होगा। लेकिन उससे पहले देख लेते हैं कि भारत की भौगोलिक स्थिति क्या कहती है। ये तो आपको पता है कि भारत का जो क्षेत्रफल है वो वर्ल्ड के क्षेत्रफल का 2.4 परसेंट है। इस ढाई परसेंट के क्षेत्रफल में कितने परसेंट जनसंख्या निवास कर रही है? सत्रह परसेंट। पूरे विश्व जनसंख्या का सत्रह परसेंट भारत में। और चार परसेंट पानी है हमारे पास पूरे विश्व का भूजल। पूरे विश्व का चार परसेंट पानी, सत्रह परसेंट जनसंख्या और ढाई परसेंट, टू पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास क्षेत्रफल। ये है विश्व के डाटा में भारत का स्थान। ठीक, अब स्वाभाविक सी बात है कि इतने बड़ी जनसंख्या, इतना क्षेत्रफल और उसमें भी जो हमारा जल संसाधन है वो बहुत ही सीमित है। खारा पानी हमारे काम का नहीं है, जो हमारे काम का है वो है मीठा पानी। पीने के लिए हम लोग मीठा पानी, क्योंकि उन्हीं के, उसी के प्रति हम लोग क्या हैं, हैबिचुअल हो गए हैं। ठीक है, अब कुछ संगठन हैं जो समय-समय पर अपनी रिपोर्ट सौंप रहे हैं और आगाह कर रहे हैं कि समय रहते मानो अगर नहीं सुधरा तो आगे जो है भविष्य में पूरी एक मानवता पर संकट आ जाएगा। तो पहला संगठन जो चेतावनी दे रहा है वो है world wild fund for nature. इसका फुल फॉर्म क्या है? World wide fund for nature, W W F. उसके बाद एक संस्थान है विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक। फिर एक संस्थान है यूएन का यूनिसेफ, बच्चों के लिए काम करता है। और भारत के क्षेत्र में है नीति आयोग और साथ में जल शक्ति मंत्रालय। ठीक, इनकी कुछ समय-समय पर रिपोर्ट्स आती रहती हैं और उस रिपोर्ट्स का डाटा हमारे लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि आंसर राइटिंग में हम कुछ पॉइंट्स तर्क दे करके लिखेंगे। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का कुछ रिपोर्ट में ये बात कही गई है। पहला पॉइंट ये है कि लगभग एक सौ तिरसठ मिलियन भारतीयों को स्वच्छ पेयजल, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर उपलब्ध नहीं है।
ये पहला इनका रिपोर्ट का डाटा है। दूसरा जो ये डाटा दे रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि लगभग 210 मिलियन भारतीयों को स्वच्छता तक पहुंच नहीं है, मतलब जैसी स्वच्छता होनी चाहिए सैनिटरी वैसी नहीं है सैनिटेशन। ठीक। तीसरी बात इनके डाटा में क्या रिप्रेजेंट हो रही है कि लगभग 21% जो कम्युनिकेबल डिसीजेज हैं, संचारी रोग, संचारी रोग मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जो फैलते हैं, वो गंदे पानी के कारण होते हैं। ठीक, ये डाटा आप अपने आंसर राइटिंग में यूज करेंगे तर्क के साथ। ठीक, और फोर्थ पॉइंट क्या कहता है कि प्रत्येक दिन लगभग 500 बच्चे जो कि 5 साल से कम हैं वो डायरिया से उनकी मौत होती है। ये वर्ल्ड वाइड फंड का फॉर नेचर का 4 पॉइंट्स का ये डाटा है जो कि आपको ध्यान में रखना है। 130 160 मिलियन के आसपास उनको स्वच्छ पेयजल उपलब्ध नहीं है। 210 मिलियन के आसपास भारतीय ऐसे हैं जिनकी स्वच्छता तक पर्याप्त पहुंच नहीं है। 21% जो रोग हैं संचारी रोग, उनमें गंदे पानी की भूमिका है या साफ पानी उनको नहीं मिल पा रहा है। और चौथा पॉइंट ये है कि हर दिन लगभग 500 बच्चे जो कि 5 साल से उम्र जिनकी कम है वो क्या हो रहे हैं, डायरिया से उनकी मृत्यु हो रही है। ये भारत के संदर्भ में है ये डाटा, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक, विश्व बैंक क्या कहते हैं? विश्व बैंक, यूनिसेफ, नीति आयोग। विश्व बैंक क्या कह रहा है कि लगभग 2050 तक 100 शहर ऐसे होंगे भारतीय शहर जिनमें पानी का संकट होगा, और उन सन सौ शहरों में एग्जाम्पल के तौर पर शामिल है दिल्ली, मुंबई और जयपुर, कोलकाता, ये सब। ठीक, हमारी समझ से ये उल्टा हो गया। वर्ल्ड बैंक की ये रिपोर्ट ये होगी और ये होगी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का। हाँ ठीक, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस ये ध्यान में रखिएगा कि डाटा यूज करते समय संस्था का इस्तेमाल यह है वर्ल्ड बैंक का चार पॉइंट। ठीक, वर्ल्ड बैंक का एक डाटा और ध्यान में रखिएगा, वो क्या ध्यान में रखिएगा कि भूजल के उपयोग के मामले में जो ग्राउंड वाटर है उसके यूज के मामले में भारत विश्व में प्रथम है, और उसका सबसे बड़ा कारण जो कृषि की सिंचाई में खास करके गन्ना, गन्ने के उत्पादन में भारत फर्स्ट नंबर पर है, तो उसमें क्या होता है, ज़्यादा पानी यूज होता है, ठीक, सिंचाई की ज़्यादा आवश्यकता होती है। ठीक, तो ये डाटा भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा। यूनिसेफ क्या कहता है? यूनिसेफ का डाटा ये बता रहा है कि दक्षिण एशिया में पानी की कमी से जूझ रहे बच्चों की संख्या सबसे ज़्यादा है। मतलब पूरे विश्व में दक्षिण एशिया में सबसे ज़्यादा ऐसे बच्चों की संख्या है जिनमें क्या है, जिनको पानी की समस्या का सामना, स्वच्छ पानी जिनको नहीं मिल पा रहा है। ठीक, तो नीति आयोग की क्या रिपोर्ट है? नीति आयोग की ये रिपोर्ट है कि 2030 तक 40% भारतीयों को पानी की कमी का सामना करना पड़ सकता है 2030 तक। 2040 से लेकर के 2080 तक ये पानी की कमी लगभग 80 परसेंट तक हो जाएगी। ठीक। और तीसरी बात तीसरी बात यह है कि भूजल का उपयोग पुनर्भरण दर से ज़्यादा है। मतलब ग्राउंड वाटर जिस रेट से रिचार्ज कर रहे हैं हम लोग या रिचार्ज हो रहा है, चाहे वो वर्षा के कारण हो, चाहे रेन वाटर हार्वेस्टिंग के कारण हो, चाहे वो प्राकृतिक तरीके से हो, उससे अधिक दर से हम उसका क्या कर रहे हैं, निष्कर्षण कर रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं। ठीक। तो ये थोड़ा रिपोर्ट आप ध्यान में रखिएगा, ठीक, संस्थाओं की। अब बात आती है कि क्या कारण है जो ये संकट हुआ, ठीक, शहरों में। तो सबसे बड़ा कारण ये है बढ़ती जनसंख्या, और उस बढ़ती जनसंख्या के कारण बढ़ता शहरीकरण, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है। दिक्कत अर्बनाइजेशन के बढ़ने से नहीं है, लेकिन यह अर्बनाइजेशन अनप्लान्ड है। सबसे बड़ी समस्या ये है, प्लानिंग से नहीं। पहले बस्ती बस गई, उसके बाद प्लानिंग की गई, उसके बाद सीवर लाइन, उसके बाद पानी की व्यवस्था, ये सारी चीज़ें। ठीक, ये सबसे बड़ी समस्या है। दूसरा सबसे बड़ा कारण क्या है? ग्लोबल वार्मिंग, भूमंडलीय तापन, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि कहीं पर बहुत ज़्यादा वर्षा हो जा रही है और कहीं पर सूखा पड़ जा रहा है, और उनकी बारंबारता क्या है, बहुत ज़्यादा हो रही है। पहले क्या होता था कि सूखा आठ दस साल में एक बार पड़ता था, अब क्या है, हर दूसरा तीसरा साल ही सूखे की चपेट में आ, आ जा रहा है। ठीक। तीसरा है जलवायु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज, जो कि पूरे मौसम को क्या कर रहा है, डिस्टर्ब करके रखा है। ठीक। चौथा औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन, बढ़ने से प्रदूषण की समस्या बढ़ रही है, चाहे वो वायु प्रदूषण हो, चाहे वो जल प्रदूषण हो और चाहे वो ग्लोबल वार्मिंग हो। ठीक। और सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि जो शहरों में तालाब या छोटे स्तर पर जल स्रोत थे, उन पर क्या किया जा रहा है? अतिक्रमण, डेवलपमेंट के नाम पर उनको मलबा से भर दिया जाता है और वहाँ पर कंस्ट्रक्शन कर दिया जाता है। ये सब छोटे छोटे जो जल स्तर हैं ये क्या है? वाटर लेवल को मेंटेन रखते हैं। ठीक, तो ये अतिक्रमण हुआ जा रहा है। और सबसे बड़ी बात, शहरों में इतना ज़्यादा आप देखे होंगे सड़क के किनारे या जहाँ से डेवलपमेंट करेंगे पेड़ काट देंगे, और पेड़ पेड़ जो है काटने के बाद और क्या करेंगे, जो पेड़ बचे भी हैं ना थोड़ा बहुत फुटपाथ पर उनको क्या कर देते हैं, कंक्रीट। तो कंक्रीट का इस्तेमाल कंक्रीट का इस्तेमाल इतने ज़्यादा किए दे रहे हैं कि जब भी बारिश हो रही है तो उसको मिट्टी क्या कर रही है, सोख नहीं पा रही, क्योंकि ऊपर क्या है, कंक्रीट, पेड़ पौधे उसको अवशोषित नहीं कर पा रहे हैं, उनकी जड़ों तक पानी पहुंचता ही नहीं, तो क्या हो जा रहे हैं, अंदर से कमज़ोर हो जाते हैं, तो आंधी तूफान में वो क्या हो रहे हैं, उखड़ रहे हैं। ठीक, तो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाई है कि फुटपाथ आप क्या कर लीजिए, नॉर्मल पेवर ब्लॉक का इस्तेमाल कीजिए, पूरा उसको कंक्रीट मत कीजिए। ठीक, तो कंक्रीट के कारण क्या हो रहा है कि वर्षा जल का अवशोषण ये क्या हो रहा है, कम हो जा रहा है। ठीक, शहरों में एक डाटा और जो है एक स्टडी बता रही है, नेचर की स्टडी क्या बता रही है कि हिमालय हिमालय ग्लेशियर्स का तेजी से पिघलना, और पिघलना तो छोड़िए, पिघल के वो तेजी से सूख भी रहे हैं। ठीक, तो क्या हो जा रहा है, वाटर लेवल उतनी तेजी से ज़मीन अवशोषित नहीं कर पा रही है, तो कहीं बाढ़ का कारण बनता है और कहीं पर सूखा हो जाता है। ठीक, अन्य कारण क्या है कि कुछ राज्यों के बीच जल बंटवारा का विवाद है। इसका एग्जाम्पल कावेरी जल विवाद आपने सुना होगा, कृष्णा जल विवाद सुना होगा, ठीक, कुछ राज्यों के बीच में। तो नदी घाटी परियोजनाएं क्या हो जा रही हैं, डिस्टर्ब हो जा रही हैं। ठीक, अन्य कारणों में क्या है, फसल प्रक्रिया का गलत उपयोग, एक ही फसल क्या हो जा रही है, उपजाई जा रही है। ठीक, तो पूरी साइकिल क्या हो जा रही है, डिस्टर्ब हो जा रही है। खाद का इस्तेमाल अंधाधुंध हो रहा है, जल प्रदूषण बहुत तेजी से बढ़ रहा है। एक चीज और लिख लीजिए यहीं पर, गलत दिनचर्या, ये भी लिख लीजिए। पीने को पानी नहीं है, गाड़ी धुल रहे हैं, वेस्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, वेस्टेज बहुत ज़्यादा है। ठीक, तो ये सारे के सारे क्या हैं, कारण हैं। अब अगर आपको कारण पता चल गए तो देख लेते हैं कि मीठे के पानी के हमारे पास स्रोत कौन-कौन से हैं। भूमिगत जल है एक, तो ग्राउंड वाटर है, तालाब हैं, नदी हैं और बांध हैं, डैम। सबसे बड़ी बात, हमारे पूरी पृथ्वी पर 75% भाग पर महासागर हैं, लेकिन पानी है ये, तो ये कौन सा है, खारा। अगर मीठे पानी की बात की जाए तो मीठे पानी में सबसे ज़्यादा पानी किसके रूप में है, बर्फ के रूप में। फिर किसके रूप में है, भूमिगत जल। फिर किसके रूप में है, झीलों के रूप में। और फिर किसके रूप में है, नदियों के रूप में। ये क्रम जरा याद रखिएगा। यहीं पर नदियों से भी पहले आ जाता है वायुमंडल। ठीक, ये क्रम जो है आपसे पूछा गया है। ठीक है।
यहाँ पर एक स्रोत में झीलें भी लिख लीजिए, लेक्स। अब अगर हमें कारण पता चल गया तो फिर हम इसका सॉल्यूशन भी निकाल लेंगे कि अब आगे क्या प्रयास किए जा सकते हैं। क्या प्रयास किए जा सकते हैं? सबसे पहला प्रयास ये है कि प्लान्ड नियोजित शहरीकरण हो, अर्बनाइजेशन प्लान्ड हो, मलिन बस्तियां कम से कम हो, स्वास्थ्य और शिक्षा का, स्वास्थ्य, शिक्षा और अवेयरनेस ये बढ़ाया जाए, रेन वाटर हार्वेस्टिंग इसको बढ़ावा दिया जाना चाहिए। चेन्नई में क्या है, उन्होंने क्या किया सोल्यूशन कि हर घरों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग लगाना कंपलसरी कर दिया है नगर निगम के द्वारा। अब क्या है कि वर्षा अगर हुई तो छत से पाइप निकाल करके ज़मीन में नीचे गड्ढा बनाया गया है और वहाँ पर क्या हो रहा है, पानी स्टोर हुआ जा रहा है। फिर उस पानी का इस्तेमाल जब जल संकट होता है तब किया जाता है। ठीक, तो इस तरीके से प्रयास हो सकता है। शहरों में कंक्रीट का इस्तेमाल कम से कम किया जाए ताकि जो है अधिक वर्षा होने पर वो क्या हो, ज़मीन को अवशोषित करने का मौका मिलना चाहिए। अगर कंक्रीट रहेगा तो ज़मीन अवशोषित नहीं कर पाएगी पानी, तो वो क्या होता है, नालियाँ जाम है और वो बाढ़ का कारण बन जाता है। ठीक, नेक्स्ट प्रयास क्या होना चाहिए कि हमें रीयूज, पुनः उपयोग वाली पद्धतियां अपनाई जानी चाहिए। ठीक, ये जो एस टी पी है, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, इनके पानी का इस्तेमाल सिंचाई और बाकी जगह किया जा सकता है, लेकिन उसके कुछ इफेक्ट, अगर वो अच्छे से पानी ट्रीट नहीं है तो क्या हो जाएगा, स्वास्थ्य पर भी इफेक्ट पड़ेगा। ठीक, नेक्स्ट क्या हो सकता है, कारण देख लेते हैं तो कुछ उसमें से निकल आएगा। हाँ, सिंचाई के तरीकों का इफेक्टिव यूज किया जाए, ऑप्टिमम। और इसी का एक कारण, इसी का एक उदाहरण है ड्रिप या हाँ ड्रिप इरिगेशन का इस्तेमाल, ठीक, और फव्वारा सिंचाई, इसका इस्तेमाल किया जाए, ठीक। नदी जल बंटवारों का जो विवाद चल रहा है उनको शीघ्रता से हल किया जाए, शीघ्रता से हल, ठीक। जल किस सूची का विषय है? राज्य सूची का। लेकिन जो जल प्रबंधन है, वाटर मैनेजमेंट, वो किसका है? समवर्ती सूची का विषय है, ठीक। ये भी जरा ध्यान में रखिएगा, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग किसी नए Current Affairs के टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, मेहनत कीजिए। धन्यवाद।